Hello friends, welcome to study stage. आज हम लोग पढ़ेंगे चक्रवृद्धि ब्याज यानी compound interest. इससे पिछले वाले वीडियो में हमने बताया था simple interest, साधारण ब्याज के बारे में बताया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख सकते हैं। तो चक्रवृद्धि ब्याज में हम लोग पढ़ेंगे कि चक्रवृद्धि ब्याज से जितने भी फैक्ट होंगे वो सारे हम आपको बताएंगे। और चक्रवृद्धि ब्याज जो है हम लोग इसमें फॉर्मूला का यूज़ ही नहीं करेंगे, यानी फॉर्मूला को हम डिलीट कर देंगे। फॉर्मू इतने दिनों से तो हम फॉर्मूला से ही बनाते आ रहे हैं चक्रवृद्धि ब्याज से क्वेश्चन, लेकिन इस बार जो है हम फॉर्मूला को डिलीट कर देंगे, विदाउट फॉर्मूला का बनाएंगे। एक साल, दो साल, तीन साल, जितने भी साल का चक्रवृद्धि ब्याज हो वो बहुत ही सिंपल वे से हम लोग क्या कर लेंगे तो निकाल लेंगे। तो इसमें इस वीडियो में है फॉर्मूला को हमको डिलीट करना है, फॉर्मूला हमें माइंड में रखना ही नहीं है। फॉर्मूला याद करते हैं भूल जाते हैं, याद करते हैं भूल जाते हैं, तो हमको चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला को ही डिलीट कर देना है। तो बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है, बहुत ही अच्छा ट्रिक है, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि चक्रवृद्धि ब्याज किसे कहते हैं। कुछ इसके चक्रवृद्धि ब्याज का डिफिनेशन है तो उसे देख लेते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज का डिफिनेशन है, किसी भी धन पर एक निश्चित ब्याज की दर से जब ब्याज की राशि प्रत्येक वर्ष मूलधन के साथ जुड़कर एक नया मूलधन बनाते हुए अनवरत रूप से यानी लगातार रूप से नए नए मूलधन पर ब्याज प्राप्त होता रहता है, तब नियत वर्ष के अंत में प्राप्त कुल ब्याज क्या कहलाता है तो चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। किसी भी धन पर अगर हम कोई निश्चित ब्याज की दर से उसको ब्याज देते हैं, पैसा देते हैं, धन देते हैं, और उसी मूलधन के साथ वो क्या करता है कि नया मूलधन जुड़ते और जुड़ते, मतलब दो साल तीन साल के बाद नया मूलधन जुड़ते जाता है और उसके बाद जो है उस पर ब्याज फिर बढ़ते जाता है। और तब नियत वर्ष यानी जो अंत जो वर्ष है, मतलब लास्ट ईयर जो है उसके अंत में कुल ब्याज यानी जो पूरा हमारा इंटरेस्ट होता है उसी को मिला करके क्या होता है तो चक्रवृद्धि ब्याज बनता है। उसे हम क्या बोलते हैं तो चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं। तो चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला है, इसे हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं तो सी आई भी बोलते हैं। क्या, compound interest यानी चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज। तो इसका फॉर्मूला भी है, तो फॉर्मूला क्या है, A equal to P into one plus R by hundred और पावर क्या है टी, यानी A equal to P into one plus R by hundred power T है। यही चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला है, जहां ए बराबर क्या होता है तो देखिए, जहां A equal to A equal to हम क्या बोलते हैं इसे तो amount, A equal to amount होता है, जिसे हम क्या बोलेंगे मिश्रधन बोलते हैं, मिश्रधन। देखिए P है, P equal to क्या होगा, प्रिंसिपल, इसे हम क्या बोलेंगे तो मूलधन बोलते हैं, ठीक। और देखिए इसमें क्या है, आर है, तो आर is equal to rate, इसे हम क्या बोलते हैं तो दर बोलते हैं। और क्या है, टी है, टी is equal to time, जिसे क्या बोलते हैं तो समय बोलते हैं। तो यही इस सबका जो फुल फॉर्म है, A amount, P principal, R rate और टी टाइम, यानी मिश्रधन, मूलधन, दर और समय। इसी पे ये चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला है। इसी फॉर्मूले पे चक्रवृद्धि ब्याज से जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो सारे बनते हैं, लेकिन हम इस फॉर्मूले को याद करना होता है तो इस फॉर्मूलों को हम डिलीट कर देंगे, यानी फॉर्मूला का हम यूज़ ही नहीं करेंगे। विदाउट फॉर्मूला का यूज़ किए हम चक्रवृद्धि ब्याज से क्वेश्चन बनाएंगे। और देखिएगा बहुत ही सिंपल तरीका से आप लोग समझ जाइएगा, और बहुत ही सिंपल ट्रिक है, फारू ट्रिक है वो चक्रवृद्धि ब्याज का। तो हम फॉर्मूला का क्या करेंगे तो फॉर्मूला डिलीट कर देंगे, फॉर्मूला को हम लोग डिलीट कर देंगे, विदाउट फॉर्मूला का हम लोग बनाएंगे। तो क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन लेते हैं चक्रवृद्धि ब्याज का दोस्तों। तो क्वेश्चन आपके सामने है, एक हजार रुपये की राशि पर दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का सी आई निकाले, यानी दो वर्ष का क्या निकाला तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है हमें एक हजार रुपये की राशि पर। तो हमने क्या बताया है कि फॉर्मूला का यूज ही नहीं करना, यानी फॉर्मूला अपने माइंड से हम लोग क्या कर देंगे तो डिलीट कर देंगे, विदाउट फॉर्मूला का बनाएंगे। तो देखिए कैसे बनेगा। एक हजार रुपये की राशि है और दस परसेंट बोल रहा है, तो एक हजार रुपये की राशि दस परसेंट बोल रहा है, तो सबसे पहले हमें एक हजार रुपये का क्या करना होगा तो दस परसेंट निकालना होगा, ठीक। तो एक हजार रुपये का हमें दस परसेंट निकालना है, तो दस परसेंट, अब परसेंट हटा देंगे तो प्रतिशत हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, नीचे सौ हो जाएगा। देखिए डबल जीरो से काट देंगे, कितना बचा यानी सौ रुपया, यानी एक हजार का जो दस परसेंट है वो कितना आया तो सौ रुपया आया, ठीक, सौ रुपया आ गया। अब हमें क्या बोल रहा है कि देखिए हमें जो रुपया दिया हुआ रहेगा और जो प्रतिशत यानी दर दिया दिया हुआ रहेगा तो उसका पहले निकाल लेंगे, उसके बाद जितना वर्ष दिया हुआ है, क्या दो वर्ष का निकालना है, तो जितना वर्ष का आपको कहेगा निकालने के लिए उतना हमें लाइन पार लेना है, तो लाइन खींच लेना है जितना वर्ष का कहेगा। तो एक वर्ष का तो एक लाइन, दो वर्ष का बोला है तो दूसरे लाइन में क्या दो लाइन खींच लेंगे, एक वर्ष का तो एक वर्ष और दो वर्ष का कहेगा तो दूसरा वर्ष दो लाइन में दो दो लाइन खींच लेंगे, ठीक। यानी और पहले जो वर्ष का जो जो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज होता है वो बिल्कुल सेम होता है। पहले वर्ष का अगर हम साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज बिल्कुल सेम होता है, दूसरे वर्ष से चक्रवृद्धि ब्याज लागू होता है, ठीक। तो सौ रुपया आया हमारा एक हज़ार का दस परसेंट, तो पहले जो लाइन आता रहेगा नीचे की तरफ उसमें सौ रुपया ही रहेगा, ठीक, सौ रुपया ही रहेगा। उसके बाद अब हमें देखना है कि इस लाइन में जो ऊपर वाली जो संख्या है उसमें नीचे वाली लाइन में क्या करेंगे, सेकेंड लाइन में इसका दस परसेंट निकालेंगे। इसका दस सौ रुपये का दस परसेंट कितना होगा तो दस रुपया हुआ। सौ रुपये का दस परसेंट दस रुपया आप ऐसे भी निकाल सकते हैं या करके जब ये बताए हैं इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। सौ रुपये का दस परसेंट प्रतिशत हटाया, दो जीरो आया नीचे, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल कितना आया तो दस रुपया बचा, दस रुपया। अब जो है हमें इन तीन दो वर्ष का था तो हमारा कंप्लीट हो गया यहीं पे। अब हमें क्या करना है तो पूरा को जोड़ देना है, एक सौ, एक सौ, दो सौ और दस कितना हो गया तो दो सौ दस रुपया। हमारा जो चक्रवृद्धि ब्याज हुआ, हमारा जो सी आई हुआ वो कितना हुआ तो दो सौ दस रुपया हुआ। यही हमारा क्वेश्चन का आंसर हो गया। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। बहुत ही अगर पूरा बात करें कि पूरा चक्रवृद्धि ब्याज कितना हुआ, पूरा हमारा मूलधन और चक्रवृद्धि ब्याज सहित कितना हुआ, तो एक हज़ार रुपया तो मूलधन था और चक्रवृद्धि ब्याज हुआ दो सौ दस रुपया, तो बारह सौ दस रुपया हमारा पूरा हो गया। और आगे क्वेश्चन देखिए, अगर तीन साल का बात करें, यहाँ पे तो दो साल का था तो दो साल का दो लाइन खींचे हैं, अगर तीन साल का हो तो कैसे बनाएंगे। तो देखिए तीन साल वाला क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है, तीन साल वाला क्वेश्चन है, अगर तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज हो तो कैसे बनाएंगे। दस हजार रुपये पर दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकाले, यानी हमें तीन वर्ष का निकालना है। तो दो वर्ष का हम बता दें कि दो लाइन खींचेंगे और तीन वर्ष का है तो इसके लिए हम क्या करेंगे तो तीन लाइन खींचेंगे, ठीक। तो सबसे पहले हमें दस हजार का दस परसेंट पर निकालना है, दस हजार का दस परसेंट कितना होगा, ठीक। तो दस हजार का दस परसेंट निकालेंगे, परसेंट निकालने के लिए परसेंट हटाएंगे तो नीचे क्या होगा, दो, दो ठो जीरो आएगा, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, क्या बचा तो एक हज़ार रुपया हुआ, यानी दस हज़ार का दस परसेंट एक हज़ार रुपया हुआ। तो अब बनाएंगे हमारा एक हज़ार रुपया हो गया। अब देखिए तीन वर्ष का बोल रहा है तो तीन लाइन खींचेंगे, पहले में एक लाइन, दूसरा है तो दूसरे में दो लाइन, तीसरा है तो तीसरे में क्या करेंगे तो तीन लाइन, इस प्रकार हो गया। और देखिए आगे क्या करेंगे, देखिए तीन लाइन हम खींच लिए तीन वर्ष का निकालने के लिए, तो हमारा दस हज़ार का दस परसेंट कितना आया है तो एक हज़ार आया है। तो हम क्या बताएं आपको, जो पहले वाली जो लाइन है जो नीचे की तरफ आ रही है उसमें हम जितना रुपया रहेगा वो पहले वाला जो लाइन होता है वो साधारण ब्याज होता है, और साधारण ब्याज हर साल उतना ही होता है, ठीक। हर साल साधारण ब्याज सेम होता है। तो एक हज़ार तो हम, हम जितना आएगा दस परसेंट का तो एक हज़ार इस लाइन में लिखेंगे, फिर साधारण ब्याज दूसरा साल में भी उतना ही होगा, तीसरा साल में भी साधारण ब्याज कितना होगा तो एक हज़ार ही होगा, ठीक। अब क्या करना है हमें, तीन साल का है तो आपको क्या बताते हैं कि पहले वाले का फिर हमें क्या निकालेंगे तो दूसरे साल में आने के लिए फिर दस परसेंट उस पर बढ़ जाएगा कि नहीं, एक हज़ार का एक हज़ार पे फिर दस परसेंट बढ़ रहा है, कब, दूसरे साल में हम आ रहे हैं तो, तो दूसरे साल में हम फिर दस परसेंट इसका निकाल देंगे। तो क्या करेंगे, देखिए ऐसे भी कर सकते हैं, दस ढाई सौ यानी एक सौ हो जाएगा इसका। अगर आपको नहीं आता है तो एक हज़ार का दस परसेंट यहाँ पे आप निकाल लीजिए, एक सौ आया तो एक सौ आ गया। फिर अब क्या हुआ, जब आप दूसरे लाइन में आते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे, तो आपको इसमें गिनती की तरफ बढ़ेगा, एक दो तीन चार ऐसे बढ़ता जाएगा। तो सौ है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो है तो दो सौ हो जाएगा, नीचे आता तीन सौ तो तीन सौ हो जाता है, नीचे फिर होता है तो चार तो चार सौ हो जाता, पाँच सौ हो जाता है, ऐसे गिनती की तरफ इसमें बढ़ेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक। अब हमारा पूरा ये कंप्लीट करना है, यानी पूरा घर ये कैसे भी इसमें फिल करना है जिस तरह से आपको बता रहे हैं। तो इतना हुआ। अब इसे हम क्या करेंगे, तो टोटल को ऐड कर देंगे, ठीक। एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार हुआ, तीन हज़ार दो सौ एक, तीन सौ, यानी तीन हज़ार तीन सौ रुपया हुआ। तीन हज़ार तीन सौ हमारा क्या हो गया, सॉरी यहाँ पे दो लाइन में तो दो है, तीन लाइन में तीन ठो ना होगा, तो इसका भी हमें क्या करना होगा, इसका भी हमें दस परसेंट निकालना है। इसका भी हमें सौ का दस परसेंट कितना होगा, तो एक रुपया होगा, ठीक। इस सबको हम ऐड करेंगे, यहाँ पे एक छूट गया था, तो सबको ऐड करेंगे तो तीन हज़ार तीन सौ एक रुपया हुआ। तो यहाँ पे सौ रुपये का दस परसेंट दस रुपया ना होगा, तो अब सबको ऐड कीजिए, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, तीन हज़ार दो सौ, तीन सौ, यानी तीन हज़ार तीन सौ दस रुपये। पूरे को हमें क्या करना है, उसके बाद ऐड कर लेना। जब ये पूरा घर भर जाए तो पूरा को ऐड कर लेंगे तो तीन हज़ार तीन सौ दस रुपये हमारा क्या हो गया, तो सी आई हो गया, यानी चक्रवृद्धि ब्याज हो गया। और ये जो पहले वाला जो लाइन है ये हमारा क्या होता है, तो हमारा एस आई होता है, यानी simple interest, यानी साधारण ब्याज। पहला लाइन हमारा साधारण ब्याज होता है और पूरा हमारा क्या होता है, तो चक्रवृद्धि ब्याज होता है, ठीक। तो हमारा जो चक्रवृद्धि ब्याज हुआ वो तीन हज़ार तीन सौ दस रुपया हुआ, तो दस हज़ार पर निकाल दिए हम, तो यही हमारा आंसर हो गया। तो इस प्रकार आप बना सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा तरीका है। और इसी प्रकार आप फार्मूला बिना फार्मूला का यूज़ किए आप बना सकते हैं। फिर एक बार एक और क्वेश्चन देते हैं आपको तीन साल का, देखिए बनाइए। तो क्वेश्चन है क्या है, बीस हज़ार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, यानी तीन साल का निकालना है, चार साल का निकालना है, पाँच साल का निकालना है, जितना भी साल का निकालना हो चक्रवृद्धि ब्याज आप बड़ी ही आसानी तरीके से निकाल सकते हैं। तो बीस हज़ार रुपये का बीस परसेंट, जब भी अगर रुपये और परसेंट की बात करें तो सबसे पहले हमें उतने रुपये का उतना परसेंट निकाल लेना है, तो कितना आएगा तो निकालिए। तो बीस हज़ार रुपये बोल रहा है, तो बीस हज़ार रुपये का हमें बीस परसेंट पहले निकाल लेंगे, प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे दो दो जीरो आएगा, वो कैंसिल हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, क्या हुआ दो हज़ार रुपया हुआ। दो हज़ार यहाँ पे दो बच गया तो दो दूनी चार, कुल कितना हुआ तो कुल चार हज़ार रुपया हमारा बीस हज़ार का बीस परसेंट चार हज़ार रुपया हुआ, ठीक। तो तीन साल का हुआ, आपको हम बताएं कि अगर दो साल का रहे तो दो लाइन, तीन साल का रहे तो तीन लाइन, चार साल का रहे तो चार लाइन। तो तीन साल का है तो पहले पहले लाइन में एक लाइन, दूसरा साल में दो लाइन, तीसरा साल में तीन लाइन, ठीक, चौथा साल अगर होता तो चार लाइन हम देते। आपको आया समझ में? अब देखिए चार हजार रुपया, तो पहले जो हम बताएं कि पहले लाइन में पूरा नीचे की तरफ जितना रुपया निकलेगा उतना ही आता जाएगा, क्योंकि ये साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज जो हर साल में सेम होता है। चार हजार है तो चार हजार, चार हजार, चार हजार, ठीक। अब देखिए क्या करना है, तो उस चार हजार का दूसरे साल में पैसा तो बढ़ेगा, साधारण ब्याज तो सिंपल रहेगा, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है तो हर ईयर में बढ़ता है, हर दूसरे तीसरे साल में बढ़ते जाता है। चार हजार का बीस परसेंट बोला हुआ है यहाँ पे क्या क्वेश्चन में, तो चार हजार का बीस परसेंट निकालेंगे तो ऐसे करेंगे तो चार दूनी आठ, यानी आठ सौ रुपया होगा, या नहीं तो आप यहाँ पे निकाल लीजिए चार हजार का बीस परसेंट, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार दूनी आठ सौ रुपया हुआ, ठीक। तो आठ सौ हुआ। आपको हम क्या बताएं कि पहले दूसरे साल में जो होता है इस, इस लाइन, इस वाले लाइन में यानी गिनती की तरफ बढ़ता जाता है, ठीक। गिनती की तरफ एक है, दो है, तीन है, तो आठ सौ, आठ दूनी सोलह सौ रुपया हुआ, ठीक। गिनती की तरफ बढ़ेगा पहाड़ा की तरफ। उसके बाद फिर इसका जो है इसका निकालेंगे क्या, बीस परसेंट ही निकालेंगे, जितना परसेंट दे रहेगा वैसे ही निकालते चले जाएंगे। तो आठ दूनी सोलह ऐसे कर देंगे तो कितना आया, एक सौ साठ रुपया आया, यानी आठ सौ का बीस परसेंट एक सौ साठ रुपया हुआ तीसरे साल में, ठीक। तो अब जो है हमारा पूरा ये घर भर चुका है, यानी पूरा कंप्लीट हो गया है। तो ये जो अब इसका सी आई निकाल देंगे पूरा, यानी पूरा जो कंप्लीट हो गया तो सी आई निकलेगा, पूरा को क्या कर देंगे तो सबको हम ऐड कर देंगे, ठीक। ऐड किए चार हज़ार, चार हज़ार, चार हज़ार, यानी बारह हज़ार हुआ, बारह हज़ार और देखिए आठ सौ और सोलह सौ, सोलह चार बीस और दो बाईस सौ, सबको ऐड कीजिए आप, चार हज़ार प्लस चार हज़ार प्लस चार हज़ार प्लस आठ सौ प्लस सोलह सौ प्लस एक सौ साठ, इस सब को अगर आप ऐड करते हैं तो कितना रुपया आ रहा है, चौदह हजार पाँच सौ साठ रुपया, ठीक। सबको ऐड कीजिएगा तो चौदह हजार पाँच सौ साठ रुपया हुआ। यही हमारा क्या हुआ, तो यही हमारा सी आई हुआ, यानी चक्रवृद्धि ब्याज। देखिए इसमें जो है फॉर्मूला का यूज बिना, बिना फॉर्मूला का यूज किए हम बना लिए बहुत ही आसानी से, यानी फॉर्मूला हमको माइंड में रखना भी नहीं पड़ा और क्वेश्चन भी बन गया। तो ये हमारा चक्रवृद्धि ब्याज हुआ। अगर इसमें पूछ दे कि इसमें दो बीस हजार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज निकाले, तो चक्रवृद्धि ब्याज तो इतना हो गया। अगर साधारण ब्याज पूछेगा तो साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, तो एक ही एक ही क्वेश्चन से दो दो क्वेश्चन बन जाएगा। तो अगर साधारण ब्याज पूछेगा तो ये हमको क्या बताए, पहला वाला जो नीचे वाला लाइन है वो साधारण ब्याज होता है, तो चार हजार, आठ हजार और चार हजार, बारह हजार, यानी एस आई जो हुआ हमारा, एस I simple interest जो हुआ बारह हजार रुपया हो गया। इसी क्वेश्चन से एस आई भी निकल गया और सी आई भी निकल गया। तो आपको समझ में, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। Thank you.